हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं posterocentral disc protrusion के बारे में। दोस्तों L4, L5 और L5-S1 के अंदर हमें डिस्क की समस्या देखने को मिलती है और ज़्यादातर दो तरह की डिस्क हमें यहाँ पे नज़र आती है। पहली डिस्क होती है पोस्टेरोलेटरल, यानी कि जो डिस्क वाला पार्ट है वो बल्ज आउट होकर, हर्निएटेड होकर हमारे लेटरल साइड में जाने वाली नस को ऊपर दबाता है और पेशेंट को पैरों में दर्द महसूस होता है। इस डिस्क के शिफ्टिंग को हम लोग पोस्टेरोलेटरल disc protrusion कहते हैं। लेकिन वहीं अगर ये हर्निएटेड पार्ट बिल्कुल सेंट्रल कैनाल यानी कि मेन स्पाइनल कॉर्ड के ऊपर जब कंप्रेस करता है और बिल्कुल सेंट्रली जाकर बल्ज आउट हो जाता है तो इस समस्या को कहा जाता है posterocentral disc protrusion. ये समस्या ज़्यादातर हमें उन लोगों के अंदर देखने को मिलती है जो लोग लंबे समय तक बैठे रहते हैं, जिसके कारण डिस्क पे लगातार वियर एंड टीयर होता है और पोस्टीरियर जो लिगामेंट होते हैं जो हमारी स्पाइन और हमारी डिस्क को बाहर आने से रोकते हैं, उस लिगामेंट की वीकनेस के कारण भी ये बल्ज आउट होकर हमारे सेंट्रल साइड के अंदर शिफ्ट होने लग जाता है। आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको कुछ exercises ऐसे बताने वाला हूं जिन एक्सरसाइज को आप अपने इस posterocentral disc protrusion की कंडीशन के अंदर कर सकते हैं। ये एक्सरसाइज बहुत ही ईजी है, घर रहकर आप इन सभी एक्सरसाइज को कर सकते हैं और इन एक्सरसाइज को करके अगर आपको आराम मिलता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करे बिना नहीं जाइएगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज की एक्सरसाइज। दोस्तों, central disc protrusion के अंदर हमें सबसे पहली जो एक्सरसाइज करनी होती है वो एक्सरसाइज है प्रोन स्पाइन एक्सटेंशन। इस पोजीशन में जाने के बाद में जब अपनी स्पाइन को आप ऊपर की तरफ उठाते हैं तो आपकी एंटीरियर साइड से आपकी स्पाइन की ओपनिंग होती है और डिस्क को स्पेस मिलता है, जिसके कारण वो पोस्टीरियर बल्ज जो होता है वो धीरे-धीरे अंदर की तरफ जाता है। इस एक्सरसाइज को करते हुए आपको ध्यान ये रखना है कि आपको अपना बॉडी का ज़्यादातर वेट अपने हाथों और शोल्डर के ऊपर रखना है और कमर पे वेट कम डालना है। आप इसे पाँच से दस सेकेंड होल्ड भी कर सकते हैं और इस एक्सरसाइज को आप हॉट फॉर्मेंटेशन यानी गर्म पानी के सेक के बाद में ही स्टार्ट करें, जिससे कि आपको ज़्यादा अच्छा इफेक्ट देखने को मिले। दिन में दो बार आप इसे रिपीट कर सकते हैं। वहीं अगली एक्सरसाइज है हमारी camel cat stretch. Camel cat stretch हमारी स्पाइन की मोबिलिटी के लिए काम करता है, यानी कि जब भी हमें डिस्क की कोई समस्या होती है तो वहाँ की जो स्पेसिफिक डिस्क होती है, चाहे वो L4-L5 हो, L5-S1 हो, वहाँ के लिगामेंट मसल स्टिफ हो जाते हैं और लगातार प्रेशर बना रहता है डिस्क के ऊपर। इस एक्सरसाइज को करके भी आप अपने central disc protrusion या फिर पोस्टोलेटरल जो डिस्क प्रोट्रूजन होता है, उन दोनों ही केस के अंदर ये एक्सरसाइज आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। ध्यान रखें, स्पाइन की मसल्स लिगामेंट जितने फ्लेक्सिबल रहेंगे उतना ही डिस्क को स्पेस मिलेगा वापस नॉर्मल अपनी पोजीशन में जाने के लिए। तो इन एक्सरसाइज को आप परफॉर्म कर सकते हैं और इससे आपको काफ़ी अच्छा आराम रहेगा।
अगली exercise है हमारी चाइल्ड पोज पोजीशन। जैसा कि हमने आपको बताया था कि स्पाइन की mobility बहुत ज़रूरी है और चाइल्ड पोज exercise एक ऐसी exercise है जिसके अंदर हमारी स्पाइन पूरी ओपन होती है, यानी स्पाइन का एक तरह का ये ट्रैक्शन होता है। जब भी आप इसे करते हैं तो आपकी पूरी मल्टीफिडस मसल जो कि स्पाइन को सपोर्ट करती है वो मसल पूरी स्ट्रेच होती है और आपके central disc protrusion के कारण जो पोस्टीरियर साइड से प्रेशर आता है वो रिलीज होता है। इस exercise को करते हुए आपको ध्यान यही देना है कि आपको अपने हाथों को आगे तक रखना है और पूरी स्पाइन को स्ट्रेच होने का पूरा जगह देनी है। स्ट्रेच करने के बाद में आप चाहें तो 10 सेकंड होल्ड भी कर सकते हैं नीचे बैठने के लिए और उसके बाद इस exercise को कर सकते हैं। इन सभी exercise को दिन में दो बार रिपीट करना है, हर बार 10 रिपीटेशन लेने हैं। अगली exercise है हमारी सुपरमैन पोज। इस exercise को करने के लिए आपको उल्टा लेटना है और अपोजिट साइड के पैर और हाथ को ऊपर उठाना है, जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं। ये exercise हमारे पोस्टीरियर लिगामेंट को स्ट्रेंथ करने के लिए, हमारी पोस्टीरियर जो मल्टीफिडस मसल्स होती है, कमर की जो मसल्स होती है, उसको मजबूत करने के लिए होती है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि पोस्टीरियर disc protrusion के अंदर जब हमारे पोस्टीरियर साइड के जो लॉन्गिट्यूडनल लिगामेंट होते हैं वो वीक होते हैं, इसके कारण ही डिस्क पीछे की तरफ निकलती है। इस exercise से हम उन लिगामेंट को, उस मसल्स को स्ट्रेंथ करते हैं जिससे कि वो बल्ज पीछे की तरफ ना निकले और एक अच्छी स्ट्रेंथ बनी रहे। अगली exercise है हमारी एंटीरियर Pelvic Tilts. जैसा आप देख सकते हैं कि आपको घुटनों को मोड़ना है और अपने पेट को ऊपर की तरफ लेकर जाना है। ऐसा करने से आपकी कमर की आर्चेस बनती है, स्पाइन अगेन आगे एंटीरियर साइड से ओपन होती है और आपके पेल्विस का एंटीरियर टिल्ट होता है। ज़्यादातर जो लोग लंबे समय तक बैठे रहते हैं उन लोगों के अंदर हमें पोस्टीरियर Pelvic Tilt की समस्या देखने को मिलती है, स्पाइन की स्ट्रेटनिंग देखने को मिलती है और स्ट्रेटनिंग के कारण बायोमैकेनिकल प्रेशर हमारे डिस्क के ऊपर ज़्यादा आता है। तो इस exercise को करके आप उस स्ट्रेटनिंग को भी रिलीज़ कर सकते हैं और अपने स्पाइन के कर्व को भी मेंटेन कर सकते हैं जिससे कि disc bulge आपका रिड्यूस हो। अगली exercise है हमारी ब्रिजिंग exercise. ब्रिजिंग exercise अब हमेशा स्ट्रेंथ के लिए करवाते हैं और हमारी इस सिंगल exercise से हमारी हैमस्ट्रिंग, हमारे ग्लूट्स, हमारी सैक्रोइलियक लिगामेंट्स, हमारी लंबर स्पाइन की काफ़ी मसल स्ट्रेंथ होती है। ब्रिजिंग exercise ज़्यादातर हर बैक पेन की कंडीशन में बताया जाता है क्योंकि लंबर स्पाइन की मसल जितनी स्ट्रांग रहेगी उतना ही वो स्पाइन को सपोर्ट करेगी और आपको डिस्क की समस्या या फिर बैक पेन, sciatica जैसी समस्याओं में आराम रहेगा। ध्यान रखें, exercise का रिपीटेशन आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपनी स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग और अपने पेन के अकॉर्डिंग। आखिरी exercise है हमारी Hamstring Stretch. Central disc protrusion के अंदर देखा गया है कि अगर पोस्टीरियर साइड की मसल ज़्यादा टाइट रहती है, ग्लूट्स मसल्स हमारी अगर टाइट रहती है, तो भी हमें central disc protrusion यानी posterocentral disc की समस्या देखने को मिलती है। तो हमें हमेशा अपनी हैमस्ट्रिंग को, हमारी ग्लूट्स की मसल यानी हमारी हिप की मसल्स को फ्लेक्सिबल रखना है, स्ट्रेच रखना है।
अगर ये मसल्स टाइट होती है तो ये आपकी स्पाइन को ओपन नहीं होने देती, जिसके कारण आपको डिस्क की समस्या रहती है सिटिंग के कारण। और ज़्यादातर हमें सिटिंग जो लोग करते हैं उनके अंदर हमें दोनों मसल्स बहुत ज़्यादा टाइट देखने को मिलती है। तो अगर आप रेगुलर सिटिंग भी करते हैं और आपको डिस्क की समस्या नहीं है तो भी आप इस स्ट्रेचेस को रेगुलर कर सकते हैं, जिससे आपको काफ़ी अच्छा आराम देखने को मिले अपनी समस्या में। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।